त्रीय दोस्तों नमस्कार आज की इस वीडियो में हम टैंस की फ़र्म याद करने के और लियम पढ़ेंगे जो की इस प्रकार है यहाँ पर देखी यहाँ पर लिखा है स्लिप की सेकन फ़र्म हमें बनानी है देखी हमें क्या करना होगा डबल ई के अस्तान पर केवल एक ही ई लिखना होगा दिखिए एस एल डबल ई के अस्तान पर केवल एक ई लिखा जाता है और फिर पी लिखा जाएगा और लाश्ट में टी लगाया जाता है यह हमारी सेकन फ़र्म बन जाती है ठर्ड फ़र्म बनाने के लिए हमें यही लिखना परता है इस प्रकार हमारी सेकन फ़र्म ठर्ड फ़र्म बन जाती है इसकी भी सेकन फ़र्म बनाते हैं देखिए एफ डबल ए की डबल ए है तो इसे हम एक बार लिखेंगे और ल लगाएंगे लास्ट में टी लिखा जाएगा और ठल्ड फॉर्म बनाने की लिए इसे ऐसा ही लिखेंगे ठीक उसी प्रकार यहो भी वैसा ही होगा देखिए डबल ए की अस्तान पर एक ही ए है इह हमारी सेकंड फॉर्म है ठल्ड फॉर्म बनाने की लिए हमें सेकंड फॉर्म ही लिखनी है यहां बहुत आसान है देखिए अब आपको नौट से बताता हूँ देखिए इस वीडियो में इतना है थैंक्यू एव नाइस टे